Channel पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, क्योंकि unique videos की लिस्ट पड़ी है। और हाँ, इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना, शेयर करना और आपके अगर कुछ सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ लेना।
दोस्तों, कभी ना कभी आप लोगों ने अपने नोटिफिकेशन पैनल में एक नोटिफिकेशन ज़रूर देखा होगा जो कि कभी हटता नहीं है। Your data is in backup, add a backup account now. ये क्यों आता है, किस लिए आता है, इसका क्या मतलब है और हमें इसका क्या करना चाहिए, सब कुछ आज की इस वीडियो में हमने क्लियर किया है और काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव सा है। आप लोगों को वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना है। जो लोग जानते हैं वीडियो को स्किप कर सकते हैं और जो लोग नहीं जानते इस चीज़ के बारे में ये नोटिफिकेशन क्यों आता है और परमानेंटली इस नोटिफिकेशन को हाइड कैसे करना है वो आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, वीडियो शेयर नहीं हो रही है, तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है ज़्यादा से ज़्यादा नीचे शेयर बटन पे क्लिक करें और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक बटन पे क्लिक करें ताकि जानकारी सब तक पहुँच पाए और जानकारी सब तक पहुँचेगी तो डेफिनेटली जो है सबको अच्छी अच्छी चीज़ें जो है जानने के लिए मिलेगी। तो आप लोग ज़रूर वीडियो को सभी के साथ शेयर करें। Telegram WhatsApp group about page में है, tech assistant for blind dot com पर विजिट ज़रूर करें। मैं हूं आपका दोस्त Jitu Raj. चलिए शुरू करते हैं आज के इस नए एपिसोड को। तो दोस्तों, हम लोग जो है देखेंगे कि किस तरह का ये नोटिफिकेशन है, your data is in backup, add backup account now. तो सबसे पहले आपको ये बता दें कि गूगल वन के बारे में सब लोगों को पता होगा ही, अगर नहीं पता होगा तो गूगल वन पे हम लोगों ने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है अपने चैनल पे, तो आप लोग चेकआउट कर सकते हो। गूगल वन में क्या होता है कि आप लोग अपना डेटा जो है बैकअप करके रख सकते हो। बस यही फीचर्स जो है कुछ डिवाइसेस में जो है इनबिल्ट मिल जाता है। तो यहाँ पर क्या होता है, आपका बैकअप अकाउंट ऐड करने के लिए बार बार नोटिफिकेशन देता है। तो हम लोग देखेंगे कि जो है हमें ये जो नोटिफिकेशन आता है तो यहाँ पर हम अपना अकाउंट ऐड करेंगे तो आखिर क्या होता है। तो हम लोग नोटिफिकेशन पैनल में देखेंगे। ऑलमोस्ट सब लोगों के पास ये नोटिफिकेशन आता होगा, मैं आप लोगों को सुना देता हूँ।
Expand, expand, button. Collapsed. Your data isn't backed up. Work profile. Add a backup account now.
ठीक है, ये इस तरह से बताता होगा, आपके फ़ोन में भी नोटिफिकेशन आता ही होगा, your data is in backup, add backup account now. तो हम लोग बैकअप अकाउंट ऐड करेंगे, देखते हैं यहाँ पर आ, हमें किस तरह के ऑप्शंस मिलते हैं। क्लिक करेंगे इस पर,
Collapsed. Google Play Services. Add a Google account. Heading. Sign into. Add account. Button.
Add account में जाएंगे हम लोग। अब Already हमारे account already हमारे अकाउंट्स यहाँ पर ऐड है, लेकिन यहाँ पर दिखाएगा नहीं, हमें अकाउंट ऐड करने के लिए ही बोलेगा।
Account setup. Checking info. Heading. Google Play Services. Checking info. Heading.
ठीक है, तो देखते हैं हम क्या ऑप्शंस हमें आते हैं।
Sign in with your Google account. Learn more. Sign in. Google. Sign in with your Google. Learn more about edit box. Email or phone. Forgot email. Edit box. Email. Edit box.
यहाँ पर अपना ईमेल ID डालेंगे।
Email or phone. Q. With one. One. Tech assistant for tech Tech assist. Forgot email. Collapsed. Create account. Menu pop-up button. Next button.
Next पे क्लिक करेंगे हम लोग।
Web view. Welcome. System status. Choose input method. Multilingual typing. Board. Showing password keyboard. Google. Welcome. Tech assistant. Editing. Password. Edit box. Enter your password.
ठीक है, यहाँ पर हम अपना जो है पासवर्ड ऐड करेंगे। ठीक है, पासवर्ड ऐड करते हैं और फिर आगे कौन कौन से ऑप्शंस आते हैं वो देखेंगे।
Color BTN. Stop. Pause.
तो दोस्तों जैसे कि हमने स्टार्टिंग में कहा था आपको कि ये गूगल वन में डेटा जो है बैकअप होगा। आप लोग देख अभी सारे ऑप्शंस में आप लोगों को दिखाता हूँ।
Stop. Pause.
देखेंगे यहाँ पर
Turn on. Back up your device with Google One. Heading.
backup your device with Google One.
Tech Assistant 4. Use your 15 GB of Google account storage to back up photos and videos stored in Google Photos for easy organization and sharing.
ठीक है,
Apps and app data. Contacts, SMS and MMS messages, call history. Device settings disabled.
सारी चीज़ें ये बैकअप करेगा, जैसे फ़ोटोज़, वीडियोज़ आपके, और उसके बाद call history, messages, सब कुछ बैकअप कर लेगा। बाद में आप इसको वापस ले भी सकते हो अपने गूगल अकाउंट से, मतलब अगर आपको आपका सारा डेटा चाहिए तो वापस आप ले सकते हो।
More details button.
More detail,
Backup automatically. Your device is backed up when it's on, locked and connected to power and Wi-Fi. Disabled.
ठीक है, पावर ऑन वाईफाई से आपका डिवाइस कनेक्ट होगा तो ऑटोमेटिकली ये बैकअप होता रहेगा।
Store your data securely. Backups are securely encrypted and uploaded to your Google account. Some data is also encrypted using your device's screen lock. Disabled. Manage your back. Not now. Button.
सारा डिसेबल इसीलिए क्योंकि आप इसमें कुछ चेंजेस नहीं कर सकते। ठीक है, not now और टर्न ऑन, ठीक है, दोनों में से आपके पास जो भी ऑप्शन है आप ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हो।
Turn on. Button.
लेकिन अब मेरा ऑलरेडी एक डिकाउंट, एक दूसरे अकाउंट पे जो है बैकअप जाता है तो मैं यहाँ से not now करूँगा। आप लोग ऑन कर सकते हो, लेकिन याद रहे आपके पास जो फिफ्टीन जी बी का डेटा है उस डेटा में ही ये सारी चीज़ें आएगी। जब आपका स्टोरेज फुल हो जाएगा तो ये आपको स्टोरेज स्पेस रनिंग और जो मेल आता है वो मेल आ जाएगा और आपको बता देगा कि आपका स्टोरेज जो है वो ऑलरेडी फुल हो चुका है। तो आपको इस चीज़ का ध्यान ज़रूर देना है। ठीक है, तो आपका क्या क्या बैकअप होगा जो यहाँ पर बता दिया इसने, video, audio, photos, history, messages, MMS, सारी चीज़ें, call history वगैरह, ऐप और ऐप की सेटिंग, सब कुछ यहाँ पर जो है बैकअप हो जाएगा। ठीक है, तो आप ये बैकअप ले सकते हो अगर आपको चाहिए तो, और नहीं चाहिए तो आप उस नोटिफिकेशन को हाइड करने के लिए यहाँ पर not now पे हम लोग क्लिक कर देंगे।
Not now. Button.
देखते हैं क्या होता है।
Microsoft Launcher. Apps.
जैसे आप not now पे क्लिक करोगे तो आपको जो है अब वो नोटिफिकेशन यहाँ पर नहीं दिखाएगा। मतलब आपको इजीली, मतलब आप अपना जो अकाउंट है वो ऐड करके यहाँ पे टर्न ऑन कर दोगे तो आपका बैकअप होता रहेगा, और not now करोगे तो वो नोटिफिकेशन आपको नहीं दिखाएगा। तो हम लोग नोटिफिकेशन पैनल चेक करेंगे। यहाँ पर कई सारी अलग अलग नोटिफिकेशन रहेगी।
Notification. Collapsed. New free episode. Collapsed. Technical Stop. Clear all notifications.
ठीक है, बस इतने ही दो ही नोटिफिकेशन है यहाँ पर और क्लियर नोटिफिकेशन का बटन है। ठीक है, तो अब हमें वो नोटिफिकेशन यहाँ पर नहीं दिखा रहा है। तो अब ये नोटिफिकेशन हमें कभी भी नहीं दिखा है।
Microsoft Launcher. Tabs.
जिन लोगों के साथ ये प्रॉब्लम हो रही है नोटिफिकेशन वाली, तो वो लोग इस तरह से अकाउंट ऐड करके अपना बैकअप ले लीजिए और फिर उसके बाद वो नोटिफिकेशन आपको नहीं दिखाएगा।
Device locked. Speed off.
अगर आप टर्न ऑन करते तो, अगर टर्न ऑफ भी करते हैं, नॉट नाउ भी करते हो तो भी आपको ये नोटिफिकेशन नहीं दिखाएगा। तो उम्मीद करते हैं आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। ज़रूर आप इस वीडियो को सभी के साथ शेयर करोगे, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करोगे, नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट करोगे। मिलता हूँ किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।
Stop.